हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का Prayag Study में स्वागत है। मैं आपका friend guide coach doctor RAKESH CHATURVEDI। आज के सेशन में हम आपसे बात करेंगे infrastructure development टॉपिक पे। तो सेशन को स्टार्ट करें उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप इस सेशन को पूरी तरह से देखें और अगर आपको ये पसंद आता है ये सेशन तो आप इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के साथ साथ अपने उन फ्रेंड्स को भी पहुंचाने की कोशिश करें जो कहीं ना कहीं इस सेशन को देख के फायदा उठा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को और बात करेंगे infrastructure टॉपिक पे। Infrastructure class 12th economics में एक टॉपिक पढ़ा जाता है और ये है क्या, सबसे पहले बात करेंगे infrastructure पे। नाम ही क्या है, infrastructure. Infrastructure मतलब होता है, हिंदी में कहते हैं संसाधन की बात करते हैं, क्योंकि वो आप देखते हो कि किसी भी कंट्री को डेवलप करने के लिए उस देश में ज्यादा से ज्यादा सुविधाओं का, ज्यादा से ज्यादा फैसिलिटीज का, ज्यादा से ज्यादा infrastructure के development की बात होनी चाहिए। क्योंकि infrastructure की जब हम बात करते हैं तो ये क्या है, एक सपोर्टिव सिस्टम का काम करता है जो किसी भी देश की economy और उस देश के जो सोसाइटी के development में, क्योंकि वर्ल्ड की कोई भी कंट्री अगर अपने आप को सुपर पावर बनाना चाहती है, डेवलप करना चाहती है, तो उसे अपने देश में infrastructure के प्रोग्रेस पर, infrastructure पे वर्कआउट करना होगा। तो infrastructure क्या है? Infrastructure refers to सब टू वो सपोर्टिव सिस्टम जो कहीं ना कहीं देश की economy, इकोनॉमिक एवं social development, सोसाइटी के development में सपोर्ट करता है, जिससे कंट्री की क्या होती है, economy बढ़ती है, economy कहीं ना कहीं बढ़ती है, लोगों की एजुकेशन का लेवल बढ़ता है, क्योंकि जब तक economy नहीं बढ़ेगी लोगों को एजुकेशन नहीं किया जाएगा, लोगों को मेडिकल फैसिलिटीज नहीं मिलेगी, लोगों का हेल्थ लेवल नहीं बढ़ेगा, लोगों की रेवेन्यू इनकम नहीं बढ़ेगी। और इसके लिए जरूरी क्या है, कंट्री के infrastructure development पे वर्क किया जाए। कंट्री में अवेलेबल रिसोर्सेस का यूज करके हम क्या करें, उस कुछ ऐसा करने की कोशिश करें जिससे कंट्री की economic development, economy बढ़े, फाइनेंशियल स्टेटस बढ़े और साथ-साथ सोसाइटी का भी development हो।
लोगों को रोटी कपड़ा मकान तक की नहीं, लोगों को एजुकेशन का लेवल लोगों का बढ़े, लोगों का हेल्थ स्टैंडर्ड बढ़े, लोगों की मेडिकल फैसिलिटीज बढ़े, उसको डेवलप करने के चांसेस बढ़े, ज्यादा से ज्यादा development हो ताकि लोग ज्यादा एजुकेटेड हो, ज्यादा हेल्दी हो, बीमार होने पर बड़ी से बड़ी डिसीजेस को वो मात दे सकें। तो ऐसी जब सिचुएशन जनरेट होगी तो कंट्री का development बहुत तेजी से हो पाएगा। तो infrastructure क्या है? एक ऐसा सपोर्टिव सिस्टम जो कंट्री के इकोनॉमिक और social development, क्योंकि वर्ल्ड की कोई भी इकोनॉमी अगर अपने आप को डेवलप करना चाहती है, सुपर पावर बनना चाहती है, वर्ल्ड इकोनॉमी में अपने आप को स्टैंड करना चाहती है, तो उसके लिए जरूरी क्या है, वो इकोनॉमिक के साथ साथ social development पे भी वर्कआउट करे। लोगों की स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग तो बढ़े, लोगों की पर कैपिटल इनकम बढ़े, साथ साथ उनकी एजुकेशन का लेवल बढ़े, लोगों में स्किल development हो, लोगों का हेल्थ का लेवल अच्छा हो, लोगों को अच्छी मेडिकल फैसिलिटीज मिले, लोगों को <coughs> बैंकिंग से ज्यादा से ज्यादा कनेक्टेड किया जाए, इंश्योरेंस सेक्टर ज्यादा तेजी से बढ़े, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम बढ़े, कम्युनिकेशन सेक्टर बढ़े। और जब हम इन सभी चीजों का मर्जर लेके चलते हैं तो वो क्या है, कहीं ना कहीं infrastructure का development कहलाता है, जो कहीं ना कहीं लास्ट में जाके कंट्री का development बन जाता है। क्योंकि जितना ज्यादा ये इकोनॉमिक और social infrastructure बढ़ेगा, उतना ही देश के विकास में कंट्री का development उतना ही इजी हो पाएगा। तो बात करते हैं infrastructure के development की। तो infrastructure बेसिकली दो तरीके के होते हैं। एक क्या है, economic infrastructure. नाम क्या है, इकोनॉमिक। इकोनॉमिक की जब भी बात आ जाती है तो ये क्या है, आपकी इकोनॉमी वर्ल्ड से क्रिएट हुआ है। इकोनॉमी वर्ल्ड से क्रिएट हुआ है तो economic infrastructure का मतलब है ऐसे एलिमेंट्स, ऐसे फैक्ट्स जो कहीं ना कहीं कंट्री की रेवेन्यू को बढ़ाने में, कंट्री की इनकम का लेवल बढ़ाने में, कंट्री की फाइनेंशियल पोजीशन को स्टेबल करने में सपोर्टिव रोल प्ले कर सकते हैं। जिसमें अगर हम बात करें बैंकिंग सेक्टर का development, क्योंकि जितना ज्यादा बैंकिंग सेक्टर बढ़ेगा, जितना ज्यादा ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर बढ़ेगा, जितना ज्यादा कम्युनिकेशन सेक्टर बढ़ेगा, उतना ही ज्यादा कंट्री के development के चांसेस बढ़ जाएंगे। ये सब क्या है? इकोनॉमिक infrastructure है। जितना ज्यादा पावर जनरेशन बढ़ेगा, जितनी ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी production बढ़ेगा, हम कोल पे जितना कम डिपेंडेंट होंगे, उतना ही ज्यादा कंट्री का development, एक जगह से दूसरी जगह जाना, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के बढ़ने का फायदा हमको कब मिलेगा? जब ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम अच्छा होगा, एक जगह से दूसरे जगह जाना हमारे लिए आसान होगा, समय कम लगेगा। कम्युनिकेशन सिस्टम बढ़ा है हमारा पास्ट के कंपैरिजन में जब देखते हैं। आज किसी को भी कांटेक्ट करने के लिए, किसी को मैसेज कन्वे करने के लिए, किसी को डॉक्यूमेंट भेजने के लिए कम्युनिकेशन सेक्टर इतना बढ़ गया है। इलाहाबाद में बैठ के, बनारस में बैठ के, कानपुर में बैठ के आप वर्ल्ड की किसी भी कंट्री से डायरेक्टली कनेक्टेड हो पाते हैं, जो कहीं ना कहीं infrastructure के, इकोनॉमिक infrastructure के development का रिजल्ट है। और जितना ज्यादा इकोनॉमिक development होगा, इकोनॉमिक infrastructure बढ़ेगा, उतना ही ज्यादा कंट्री का development पॉसिबल हो पाएगा। तो economic infrastructure refers to such element of support system, क्योंकि मैंने क्या बताया, infrastructure का मतलब है वो सपोर्टिव सिस्टम जो इकोनॉमी को बिल्टअप करने में, जैसे बात करते हैं power generation, banking, communication, transportation sector, ये जितना ज्यादा बूस्ट करेगा उतना ही ज्यादा कंट्री के इकोनॉमिक development में, इकोनॉमी के बूस्टअप में हेल्पिंग रोल प्ले करेगा। केवल और केवल इकोनॉमिक infrastructure को बढ़ावा देके कंट्री डेवलप नहीं कर सकती, क्योंकि कंट्री चलती है लोगों से, देश बनता है लोगों से, और देश केवल और केवल पैसा बना लेने से काम नहीं चलता। परिवार का development केवल केवल पैसा कमा लेना इनफ नहीं होता, परिवार में प्रेम होना चाहिए, परिवार के लोगों का हेल्दी होना भी जरूरी है। तो उसके लिए social infrastructure की बात होनी चाहिए, क्योंकि केवल और केवल इकोनॉमिक, केवल और केवल पैसा इनफ नहीं है, उसके साथ साथ social infrastructure के development की बात होनी चाहिए। तो social infrastructure क्या है? social infrastructure एक ऐसा एक्सेलरेटर है, जैसे गाड़ी में एक्सेलरेटर का काम जो गाड़ी को स्पीड देने के लिए होता है, वैसे ही social infrastructure कहीं ना कहीं एजुकेशन सिस्टम, मेडिकल फैसिलिटीज को बिल्टअप करके जब हम क्या करते हैं, लोगों का हेल्थ का लेबर बूस्ट करते हैं, लोगों का एजुकेशन लेवल को बढ़ाते हैं, लोगों को स्किल्ड बनाते हैं, तो वो कहीं ना कहीं जब इकोनॉमिक infrastructure के साथ मिलता है तो कंट्री का development, वो उस पर्टिकुलर ह्यूमन का development economic infrastructure के साथ मिलके कंट्री के development में सपोर्टिव रोल प्ले करता है। क्योंकि जब लोग जितने ज्यादा हेल्दी होंगे, हेल्दी का मतलब मैं मोटे से नहीं कह रहा हूं, स्वस्थ से बात कर रहा हूं, बात कर रहा हूं जितने ज्यादा लोग हेल्दी होंगे, एजुकेटेड होंगे, स्किल्ड होंगे, उनमें पोटेंशियल ज्यादा होगा, वर्किंग स्टेमिना ज्यादा होगा, तो कहीं ना कहीं फायदा वो क्या करेंगे, कंट्री के development में देंगे। और उसके लिए जरूरी क्या है, social infrastructure. तो social infrastructure accelerates the process of human development. क्या करती है, ह्यूमन के development में एक बहुत ही सपोर्टिव रोल प्ले करती है। और जब आपकी इकोनॉमिक और social infrastructure दोनों मिल जाती हैं तो कंट्री का development कहीं ना कहीं बहुत तेजी से बढ़ जाता है। देश तभी बढ़ेगा जब लोग बढ़ेंगे। अब लोगों को बढ़ाने के लिए उनके इकोनॉमिक सेक्टर पे भी वर्क करने की जरूरत है और साथ-साथ social development की भी जरूरत है। और जब हम इन दोनों infrastructure को बिल्टअप करने का काम कर देंगे तो वर्ल्ड की इकोनॉमी में हमारी कंट्री भी कहीं ना कहीं एक सुपर पावर का रोल प्ले कर पाएगी। अब बात करते हैं रिलेशनशिप बिटवीन infrastructure और development. ये क्या रिलेशन है दोनों के बीच में कि infrastructure बढ़ेगा तो development होगा, बार बार बोल रहा हूं तो भाई बहुत गहरा रिलेशन है। बहुत गहरा रिलेशन कैसे? जैसे बॉडी बिना ब्लड के सरवाइव नहीं कर सकती, वैसे ही कंट्री का development बिना infrastructure को बढ़ावा दिए हुए नहीं हो सकता। हम सभी जानते हैं जब कंट्री हमारी इंडिपेंडेंट हुई तो उस टाइम पे हमारे क्या इंपोर्ट बहुत ज्यादा था, हम एक्सपोर्ट नहीं करते थे, हमारे क्या मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसिंग नहीं होती थी। उसके पीछे बहुत सारे फैक्टर काम करते थे। उसके पीछे रीजन था कि ट्रांसपोर्ट सिस्टम नहीं था, एक जगह से दूसरे जगह जाना मुश्किल था, किसी चीज की रिसर्च नहीं होते थे, मशीनरीज नहीं थी, हमारे पास रिसोर्सेस तो थे मगर उनका यूज नहीं कर पाते थे, जो कहीं ना कहीं हमारे लिए क्या होता है कि प्रॉब्लम जनरेटिंग इश्यू होता था। आज क्या है, कंट्री के development के साथ साथ जैसे जैसे देश में infrastructure बढ़ा है, ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर बढ़ा है, कम्युनिकेशन सेक्टर बढ़ा है, बिजनेस के बढ़ने के चांसेस बिजनेसमैन को ज्यादा मिलने लगे। जो चीज कल प्रॉब्लम जनरेटिंग इशू हुआ करते थे वो आज कहीं ना कहीं प्रॉब्लम वो डिसॉल्व हो चुकी है। सो मेडिकल फैसिलिटीज पास्ट में अगर बात करते हैं तो छोटी-छोटी डिसीज हमारे यहाँ क्या होती थी, क्यूरेबल नहीं हुआ करती थी, क्योंकि मेडिकल सेक्टर उतना डेवलप नहीं था, हेल्थ लेवल उतना नहीं था, छोटी-छोटी बीमारियों से लोगों की डेथ हो जाया करती थी। और जब इन सब समस्याओं से देश जूझेगा तो देश का development नहीं हो सकता। तो infrastructure का डेव-, का development कहीं ना कहीं कंट्री का development क्यों है, ये रिलेशनशिप पे बात करें तो सबसे पहला दिया हुआ है प्रोडक्टिविटी इन प्राइमरी सेक्टर। अभी प्राइमरी सेक्टर होता क्या है, सबसे पहले बात कर दें कि बेसिकली ECONOMICS में जब हम स्टडी करते हैं तो तीन तरह के सेक्टर पे बात करते हैं। पहला होता है प्राइमरी सेक्टर। प्राइमरी सेक्टर का मतलब क्या है, नेचर के फ्री गिफ्ट को जब हम एज इट इज फॉर्म पे कंज्यूमर को सोल्ड आउट करके रेवेन्यू जनरेशन करने का काम करते हैं तो वो सेक्टर हमारा क्या कहलाता है, मतलब उसमें हम कोई creativity, innovativity, modernisation, upgradation, quality generation, utility generate करने का कोई भी काम हम नहीं करते और उसे क्या करते हैं, सेम एज हम बेच देते हैं। जैसे गेहूं का प्रोडक्शन हुआ और गेहूं को गेहूं की बोरी में पैक करके कंज्यूमर को बेच दिया, उसके प्रोडक्शन को बढ़ाने या घटाने की पावर हमारे पास नहीं है, क्योंकि वो क्या है, बुआई होगी और बुआई के बाद एक समय के बाद उसका रिजल्ट आएगा गेहूं के फॉर्म में, उसको हम कुछ कर नहीं सकते। ऐसे सेक्टर को हम क्या कहते हैं, प्राइमरी सेक्टर कहते हैं। दूसरा होता है सेकेंडरी सेक्टर। सेकेंडरी सेक्टर उस सेक्टर को कहा जाता है जब नेचर के फ्री गिफ्ट को मॉडर्न टेक्नोलॉजीज का, रिसर्च का यूज करके हम क्या करते हैं, उसमें कुछ ना कुछ यूटिलिटी, उपयोगिता, क्वालिटी जनरेट करते हैं और उस प्रोडक्ट को, नेचर के फ्री गिफ्ट को रॉ मटेरियल के फॉर्म में यूज करते हुए और हम फिनिश फॉर्म में जब बेचने का काम करते हैं जिस सेक्टर में, तो वो कहलाता है सेकेंडरी सेक्टर। पेड़ से लकड़ी कटी और पेड़ से लकड़ी कटी, अगर लकड़ी को लकड़ी के तरह बेच दिया तो प्राइमरी सेक्टर हो गया और उस लकड़ी से हमने क्या बनाया, फर्नीचर बना दिया, चेयर बना दिया, बेड बना दिया और बेड बना के उसी लकड़ी से हमने जो 5000 की बिकती थी, 10,000 की बिकती थी, उसको 50,000, 60,000, 70,000 में बेचने का काम किया by the way of quality generation, by the way of यूटिलिटी जनरेशन, इसे क्या कहते हैं? सेकेंडरी सेक्टर कहते हैं। तो भाई दस हजार की चीज पचास हजार की बिक गई, कहीं ना कहीं अच्छी बात है ना। और तीसरा होता है टेरिटरी सेक्टर, जिसे सर्विस सेक्टर कहते हैं। ये सब भी सेक्टर में अगर आप देखें तो कहीं ना कहीं रिजल्ट प्रोग्रेस किया है जैसे जैसे infrastructure का development हुआ है। तो बात सबसे पहले कर रहे हैं productivity in primary sector. Past के कंपैरिजन में अगर बात करें तो प्राइमरी सेक्टर में नेचर के फ्री गिफ्ट में जब हम पास्ट में देखते हैं तो वीट, राइस के प्रोडक्शन में, पल्स के प्रोडक्शन में पास्ट के कंपैरिजन में पर हेक्टेयर हमारा प्रोडक्शन, अगर हम बात आज से 50 इयर्स पहले, 40 इयर्स पहले की बात करते हैं तो हमारा आज प्रोडक्शन पर हेक्टेयर कहीं ना कहीं बढ़ा है और वो कहीं ना कहीं infrastructure के development का रिजल्ट है। हमने नए नए रिसर्च को सहारा लिया है, नए नए इक्विपमेंट्स का सहारा लिया है, नई नई टेक्नोलॉजीज का सहारा लिया है जो infrastructure के development के कारण आज हमारे पास अवेलेबल है और जो कहीं ना कहीं क्या है, इन कनेक्टेड किससे कर रही है? Infrastructure is equal to I is equal to D. Infrastructure is equal to क्या हो गया? Development. क्योंकि infrastructure जितना ज्यादा बढ़ेगा उतना ज्यादा हमारी कंट्री का development हो पाएगा। इससे क्या बढ़ गया? प्राइमरी सेक्टर बढ़ गया, वीट राइस का प्रोडक्शन बढ़ गया। सेकेंडरी सेक्टर में भी इससे बढ़ावा मिला है। बात क्या है? क्योंकि आज हमारे पास यूटिलिटी जनरेशन करने के लिए, यूटिलिटी जनरेशन करने के लिए, यूटिलिटी जानते हैं, यूटिलिटी का मतलब होता है कंज्यूमर किसी भी प्रोडक्ट के लिए जो वैल्यू देता है, जो मनी पे करने को तैयार होता है, वो उसके लिए उसकी यूटिलिटी होती है। जाड़े का सीजन है और हमको क्या है, जाड़े से बचने के लिए स्वेटर खरीदना है, जैकेट खरीदना है, तो उस टाइम पे जरूरत क्या है? स्वेटर की जरूरत है कि उसकी जरूरत है, उसकी उपयोगिता है, उसकी आवश्यकता है, ये उसकी यूटिलिटी है। हम उसके लिए पे करने को तैयार हो जाएँगे। बट अगर यही बात करें मई के महीने में एक जैकेट कोई खरीदने को आपसे कहे तो आप नहीं खरीदेंगे। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे मई के सीजन में उलन जैकेट कौन खरीदेगा, जरूरत नहीं है आज की डेट में। उलन कैप लगानी है, नहीं खरीदेंगे। तो यूटिलिटी जनरेशन और ये सारी चीजें जब हम बात करते हैं सेकेंडरी सेक्टर को, तो नेचर के फ्री गिफ्ट को नेचर ने जिस फॉर्म में हमको अवेलेबल कराया है उसमें मॉडर्न टेक्नोलॉजीज को यूज करके, टेक्निक्स का यूज करके, मशीनरीज का यूज करके हम क्या करते हैं, उससे ज्यादा वैल्यू ले पाते हैं जो नेचर के फ्री गिफ्ट को एज इट इज बेचकर हमको मिलती थी। भाई हो गया वीट का प्रोडक्शन, गेहूँ का प्रोडक्शन हो गया। अब गेहूँ का प्रोडक्शन हो गया, हमने उसमें क्या किया, बहुत सारे रिसर्च का सहारा लिया और बना दिया मल्टीग्रेन आटा।
हुआ था प्रोडक्शन गेहूं का जो 20 रुपए किलो बिकता था, 20 रुपीज पर केजी, 25 रुपीज पर केजी, और हमने बना दिया मल्टीग्रेन, बहुत सारे चीजों को मिला दिया और रिजल्ट क्या हो गया, वही गेहूं का आटा थोड़े बहुत वेरिएंस, थोड़ी बहुत यूटिलिटी जनरेशन करके 50 रुपीज पर केजी बिक रहा है। ये पॉसिबल कहां से हुआ? कहीं ना कहीं infrastructure के development के कारण जो टेक्नोलॉजीज हमने सीखी, नए नए इक्विपमेंट्स के यूज किया, स्किल development प्रोग्राम्स हुए, जो कहीं ना कहीं कंट्री के इकोनॉमिक बिल्टअप में एक सपोर्टिव रोल प्ले कर रहा है। बात करते हैं टेरिटरी सेक्टर। सर्विस सेक्टर भी बढ़ा है और सर्विस सेक्टर वर्ल्ड की जिस कंट्री का जितना ज्यादा डेवलप करेगा उतना ज्यादा उस कंट्री के development के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो बात आती क्या है भाई, रोड क्यों बनेगी? जब उस रोड पे चलने वाले लोग ज्यादा होंगे, कॉमर्शलाइजेशन ज्यादा होगा, उससे रेवेन्यू जनरेट होगा, तो गवर्नमेंट भी उस सेक्टर पे, उस रोड पे जल्दी से रोड बनवाएगी, क्योंकि उस पे टोल प्लाजा बनाएंगे तो रेवेन्यू और ज्यादा आएगी। बैंक, एक बैंक की ब्रांच वहां खोलता है जहां पे उसे लगता है कि जहां पे उसे कस्टमर्स मिल पाएंगे। एक स्कूल वहां खोला जाता है जहां पे एजुकेशन के लिए बच्चे तो हैं मगर स्कूल्स नहीं हैं, ताकि फायदा मिल सके। तो ये सब क्या है, कहीं ना कहीं आपके infrastructure के development का रिजल्ट है। बच्चे पहुंचेंगे कैसे, रोड है कि नहीं है, ये सारी चीजों को देखकर क्या होता है, टेरिटरी सेक्टर जितना बिल्टअप करेगा उतना ही ज्यादा उस कंट्री के development के चांसेस बढ़ जाएंगे। और ये सब चीजें जो चाहे प्राइमरी सेक्टर का development हो, चाहे सेकेंडरी सेक्टर का development हो या टेरिटरी सेक्टर का development हो, वो रिजल्ट कहीं ना कहीं रिफ्लेक्ट किसमें से कर रहा है, आपके infrastructure development के कारण हो रहा है। फिर बात आती क्या है, infrastructure इंड्यूसेस इन्वेस्टमेंट। जैसे जैसे कंट्री का infrastructure बढ़ेगा वैसे वैसे लोग कहीं ना कहीं बिजनेस करने को अट्रैक्ट होंगे। वैसे वैसे क्योंकि बैंक सेक्टर डेवलप करेगा, लोगों को फाइनेंस इजीली अवेलेबल होगा, लोग इंटरप्रेन्योर बनेंगे, इंटरप्रेन्योर बनेंगे, और ये सारी चीजें कहीं ना कहीं क्या है, कंट्री के development में एक सपोर्टिव रोल प्ले करेगा। भाई इन्वेस्टमेंट कब बढ़ेगा, कोई बिजनेस कब करेगा, जब उस बिजनेस को करने के चांसेस दिखेंगे, वो सेक्टर प्रॉफिटेबल दिखेगा, स्कोप दिखेगा, फ्यूचर दिखेगा। और ये सब चीजें कब होगी, जब infrastructure का तेजी से development होगा। क्योंकि infrastructure development, बिजनेस के development में और बिजनेस का development इकोनॉमिक development में और economic development कंट्री के development में, सब ये सारी चीजें क्या है, एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो आपसे बात कर रहे थे कि प्राइमरी सेक्टर बढ़ेगा, सेकेंडरी सेक्टर बढ़ा, टेरिटरी सेक्टर बढ़ा और साथ साथ कहीं ना कहीं कंट्री में इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट, फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट भी तेजी से बिल्टअप हुआ और ये रिजल्ट कहीं ना कहीं क्या है, infrastructure development का रिजल्ट है। आगे बात करेंगे infrastructure enhance the size of market. भाई infrastructure के बढ़ने के कारण आज वर्ल्ड की किसी भी कंट्री के साथ ग्लोबलाइजेशन के प्लेटफॉर्म का यूज हम कर पा रहे हैं। भाई ये ग्लोबलाइजेशन क्या है? ग्लोबलाइजेशन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कहीं ना कहीं बिजनेसमैन को एक ऐसा सिचुएशन पे लाके खड़ा कर दिया कि अगर आपके प्रोडक्ट में क्वालिटी है और कंज्यूमर आपके प्रोडक्ट की डिमांड करता है तो वर्ल्ड की किसी भी कंट्री में आप अपने प्रोडक्ट की सप्लाई दे सकते हैं, अपनी क्वालिटी का यूज कर सकते हैं, अपने स्किल का यूज कर सकते हैं। और ये सब चीज पॉसिबल कैसे हो गई? आज आपको पाकिस्तान में, आपको अमेरिका में, चाइना में, बांग्लादेश में, नेपाल में, भूटान में, किसी भी कंट्री में अपने प्रोडक्ट का यूज करने के लिए ग्लोबलाइजेशन प्लेटफॉर्म मिला है और वो कहीं ना कहीं क्या से पॉसिबल हुआ है? भाई अमेरिका के किसी बिजनेस डील करनी है तो सामान भेजा कहां से जाएगा, उसके लिए infrastructure अवेलेबल है। नेपाल में सप्लाई देनी है, रशिया में देनी है तो उसके लिए infrastructure अवेलेबल है। केवल डील कर लेना इनफ नहीं है, डील करने के बाद वहां प्रोडक्ट जाएगा कैसे, वहां से पेमेंट आएगा कैसे, कोई भी डाउट्स होगी, कोई प्रॉब्लम्स होगी, उसके लिए infrastructure development है, हुआ है, जेन्युइनली अवेलेबल है और जिसका रिजल्ट कहीं ना कहीं क्या होता है, एक सप्लायर के लिए, एक बिजनेसमैन के लिए बिजनेस की डील करना, बिजनेस की जो भी मार्केट बढ़ी है, साइज ऑफ मार्केट जो बढ़ी है, बिजनेस का प्लेटफॉर्म जो डेवलप हुआ है, वो कहीं ना कहीं क्या है, आपके लिए एक फेवरेबल सिचुएशन जनरेट कर रहा है। हम बात करते हैं infrastructure enhance the ability of of work. Infrastructure ने कहीं ना कहीं क्या किया है, स्किल को development का, का प्लेट चांस दिया है। पोटेंशियल बढ़ी है लोगों की, लोगों में रिस्क गवर्न करने के चांसेस बढ़े हैं, लोग फाइनेंस इजीली अवेलेबल हो पा रहा है, लोग एंटरप्रेन्योर बन रहे हैं। ये एबिलिटी जनरेशन कहां से हुआ? कहीं ना कहीं infrastructure development के कारण हो रहा है। और जब infrastructure का development होता है तो लोगों में पोटेंशियल तो बढ़ता ही बढ़ता है, और जब उसका ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन वो अपनी कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं कंट्री के लिए फेवरेबल सिचुएशन जनरेट होती है।
नेक्स्ट पॉइंट पे अगर बात करें तो infrastructure का रिजल्ट कहीं ना कहीं क्या है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, जिसे कहेंगे एफडीआई, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। पैसा, मनी, फाइनेंस फॉरेन कंट्री के एंटरप्रेन्योर्स का लगा है और हमारे रिसोर्सेस का, हमारे लोगों का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन करके कहीं ना कहीं कंट्री का development, कहीं कंट्री की इकोनॉमी को बिल्टअप करने में भी सपोर्टिव ये रोल प्ले कर रहा है। तो एफडीआई कहीं ना कहीं क्या हो गया, हमारी कंट्री के development में एक सपोर्टिव रोल प्ले कर रहे हैं। और ये एफडीआई हमारे यहाँ क्यों आई? Infrastructure के development. जब बिजनेसमैन को जो आपके फॉरेन कंट्री से कनेक्टेड हैं, जब उनको स्कोप दिखेगा, उनको अपॉर्चुनिटी दिखती है, तो वो कहीं ना कहीं क्या होता है, हमारी कंट्री में इन्वेस्ट करने को इंटरेक्ट होते हैं। और ये कहां से आ रहा है? Infrastructure के development का रिजल्ट। Infrastructure के development का रिजल्ट है कि ये क्या हुए, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को इंटरेक्ट हुए। नेक्स्ट पॉइंट पे बात करते हैं, infrastructure generate linkage in production. भाई जितना ज्यादा infrastructure बढ़ेगा, जितना ज्यादा banking sector, communication sector, power generation होगा, जितना ज्यादा एजुकेशन सेक्टर बढ़ेगा, जितना ज्यादा स्किल प्रोग्राम्स बढ़ेंगे, जितनी ज्यादा हेल्थ का लेवल बढ़ेगा, उतना ही ज्यादा लोगों को पोटेंशियल बढ़ेगी, उतनी मशीनरीज का यूज बढ़ेगा, रिसोर्सेज का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन अच्छे से हो पाएगा। और ये कहीं ना कहीं क्या होगा, प्रोडक्शन को बूस्ट करने में, प्रोडक्शन लेवल को बढ़ाने में बहुत ही सपोर्टिव रोल प्ले करेगा। क्योंकि जितना ज्यादा क्वांटिटी में हम प्रोडक्शन करते हैं, उतना ही ज्यादा हम इनोवेटिविटी जनरेट करते हैं, कॉस्ट इफिशिएंट बनाते हैं, मॉडर्न टेक्नोलॉजीज का यूज करते हैं, जो कहीं ना कहीं हमारे बिजनेस के फ्यूचर के लिए, फ्यूचर की क्वालिटी के लिए, हमारे बिजनेस कंट्री के इनकम के लिए वो क्या होता है, एक हेल्पिंग रोल प्ले करता है। तो आज के सेशन में मैंने आपसे क्या बताया कि infrastructure है क्या। Infrastructure में जब हम बात कर रहे थे तो types ऑफ infrastructure पे बात किया, जिसमें हमने आपको बताया कि economic infrastructure क्या है, social infrastructure क्या है, और सबसे लास्ट में बताया वो रिलेशन कि infrastructure का development मतलब कंट्री का development क्यों है। और होपफुली आपको ये सारा सेशन अच्छे से समझ में आया होगा, कोई डाउट नहीं होगी, कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। तो अगर ये ऐसा कुछ ऐसा हुआ है, कोई आपको डाउट नहीं है, कोई कंफ्यूजन नहीं है, तो इस चैनल को बस कुछ नहीं करना है, आपको लाइक करना होगा, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना होगा, ताकि आने वाले सेशंस की इंफॉर्मेशन आपको टाइमली मिलती रहे और आप ज्यादा से ज्यादा इससे फायदे उठाते रहें। Thank you.